हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग? होपफुली बहुत अच्छे होंगे और अच्छी आपकी फैमिली भी होगी हेल्थ और वेल्थ के साथ। सो, आज का हम वीडियो स्टार्ट करते हैं वाइट discharge के ऊपर। जैसा कि आपको टाइटल पढ़कर समझ ही आ गया होगा कि हम जो है एक कॉमन भी टॉपिक है और एक बहुत सीरियस और सेंसिटिव टॉपिक है वाइट discharge, जो कि मोस्टली फीमेल्स पर होता है, फीमेल में ही होता है, ठीक है। मोस्टली क्या फीमेल्स के अंदर ही ये प्रॉब्लम होती है वाइट discharge की, और बहुत छोटी बच्चियों के अंदर भी होती है। कब से स्टार्ट होता है, क्यों होता है, क्या प्रॉब्लम्स होती हैं ऐसे, और अब हमें हमें कब डॉक्टर के पास जाना चाहिए, इन सब के बारे में हम बात करने वाले हैं इस टॉपिक पर। सो, देखिए, वाइट discharge का मतलब बहुत लोग सोचते हैं कि वाइट discharge जो है हड्डी का गलना। हमारी दादी, मम्मी या फिर बहुत जो पुराने लोग हैं वो ये कहते हैं कि वाइट discharge का मतलब है हड्डी गल रही है आपकी रीढ़ की और आप मर जाओगे बहुत जल्दी, इतनी हड्डी गलेगी तो। अगर बोन गलने लग जाएगी तो डियर कितने, मतलब मुझे ऐसा लगता है ऐसा नहीं है, जैसा कि साइंटिफिकली प्रूव्ड है कि ऐसा कुछ नहीं होता, बट हाँ इससे प्रॉब्लम ज़रूर होती है अगर ये बहुत एक्सेस हो। एक्सेस और नॉन एक्सेस मतलब कि कम और ज़्यादा में कब हम डिफरेंस कर पाएंगे, ये हमें जानने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। देखिए, वाइट discharge से हमें डरने की कब ज़रूरत नहीं है, कब है ये जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि इस पर ही हम ज़्यादा बहस कर सकते हैं, ठीक है। बहुत जो लेडीज़ हैं वो तुरंत डर जाती हैं, हल्का भी वाइट discharge आया। और ये कब से स्टार्ट होता है? ये स्टार्ट होता है बारह साल से लेकर जब तक आपकी एज है तब तक स्टार्ट होता रहता है। और हम हमें कब डॉक्टर के पास जाना चाहिए, बेसिकली हम इस पर बात करने वाले हैं। देखिए, जैसे घर में हम पोछा लगाते हैं वहाँ से गंदगी निकलती ही है, ठीक है, ऐसे ही हमारी वजाइना है, जितने आपकी बॉडी में ओपन पार्ट्स हैं वहाँ की सफाई करने के लिए भी बॉडी खुद ब खुद काम करती है। बाहर का शरीर हम अपने साबुन से या फिर फेस वॉश करते हैं तो फेस वॉश से किसी भी चीज़ से कर लेते हैं, तो पर अंदर की चीज़ों का क्या, वो भी ओपन है और वहाँ पर भी गंदगी होती है, ठीक है। तो इसी इसी तरीके से वजाइना जो है अपना पीएच लेवल मेंटेन करती है और उसको साफ़ करती है, और साफ़ इसी के थ्रू करती है जो आपका वाइट discharge होता है। अब वाइट discharge टेंशन की भी बात है, बहुत लोग बोलते हैं बिल्कुल इसमें टेंशन नहीं लेना, बट हाँ है। अगर आपके वाइट discharge जो है येलोइश आता है बहुत ज़्यादा, उसमें स्मेल होती है और आपको जलन महसूस होती है, तो एक बार इसको डॉक्टर के पास ज़रूर दिखाएं, क्योंकि इससे कई सारे आपको इन्फेक्शन हो सकते हैं आपके यूट्रस में, आपकी वजाइना में, और आगे चल के आपको फर्टिलिटी की भी दिक्कत हो सकती है। इससे आपको इनफर्टिलिटी भी हो सकती है। कई बार जो इन्फेक्शन का पानी है आपके यूट्रस में चला जाता है या फिर आपके ट्यूब्स में भी चला जाता है, तो इसका इलाज होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और वाइट discharge अगर आपको बिल्कुल स्मेल नहीं आ रही है, कम कम आता है, डेली भी आता है, तो इससे डरना नहीं है, क्योंकि एक नेचुरल प्रोसेस है, इसको आप टोटली बंद नहीं कर सकते। अगर आपको टोटली टोटल अगर आप इसको बंद कर देंगे तो आपकी वजाइना में रफनेस हो जाएगी, दिक्कत होने लग जाएगी। तो ये सारी चीज़ें हमें फेस करने लगते हैं। और कैसे हम अपने बच्चों को इस चीज़ के लिए बताएं, आपके घर में बेटियां हैं, बहन हैं, जो भी है, आप उनको गाइड कर सकती हैं। आप अगर स्कूल टीचर हैं तो स्कूल में भी इस तरह के छोटे छोटे सेशंस लेकर के गाइड कर सकते हैं बच्चों को, क्योंकि इसके बारे में बच्चे जानते नहीं हैं और डर जाते हैं, सोचते हैं इसके बारे में क्या ही बताना है। बट जब ज़्यादा दिक्कत होती है तब वो आपके पास आते हैं कि मम्मी ऐसा हो रहा है या जो भी है वो सब बताने लगती हैं बच्चे आपके घर में। तो आप इसको एज अ अवेयरनेस की तरह इस वीडियो को शेयर कर सकते हैं अगर आपको अच्छा लगता है तो। आप मेरा ही वीडियो या किसी और का वीडियो आप अपने बच्चों को सुनाइए कि ये वीडियो देखो, अगर तुम्हें ऐसी प्रॉब्लम होती है तो आप हमें ज़रूर बताओ ताकि आपके बच्चों को भी हेल्प मिल सके। तो ये वाइट डिस्चार्ज के बारे में और इसके बारे में बहुत सारी मेडिसिन, इसके लिए बहुत सारी मेडिसिन्स भी हैं। मैं रिकमेंड करूँगी अगर आपको इस चीज़ की ज़्यादा दिक्कत है वाइट डिस्चार्ज की तो आप एक बार होम्योपैथी में ट्रीटमेंट कराइए, इसको जड़ से ख़त्म कर दीजिए। जड़ से इन द सेंस प्रॉब्लम को ख़त्म कर दीजिए, वाइट डिस्चार्ज को ख़त्म मत कर दीजिए, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। वाइट डिस्चार्ज के साथ अगर आपको कभी ब्राउनिश डिस्चार्ज आता है, रेड डिस्चार्ज आता है, अगर आपकी पीरियड डेट नियर बाई है, मतलब एक दो दिन आने वाला है और आज अगर आपको ब्राउन डिस्चार्ज हुआ है तो डरने की ज़रूरत नहीं है। कई बार क्या होता है, इंडिकेट हो, इंडिकेशंस होते हैं कि हाँ अब आपको पीरियड स्टार्ट होने वाले हैं, ठीक है। अगर आपको ये मिड में आता है, अगर आप मतलब मैरिड हैं और प्रेगनेंसी प्लान कर रही हैं, मिड में आता है, तो आप कभी-कभी इम्प्लांटेशन ब्लीडिंग के लिए भी खुश हो सकते हैं इस चीज़ के लिए। बट अगर आपको हमेशा ऐसा होता है और प्रॉब्लम होती है तो प्लीज़ ऐसा मत करिए कि इग्नोर कर दें, क्योंकि मिड साइकिल अनमैरिड है, मिड साइकिल में ब्लडी डिस्चार्ज होना बीच में या फिर ऐसा कुछ भी, तो आपको एंडोमेट्रियोसिस की प्रॉब्लम हो सकती है। सो इसको इग्नोर मत करिए और इसको डॉक्टर के पास जाके दिखा लीजिए। वाइट डिस्चार्ज का मतलब ये नहीं है कि एकदम वाइट आएगा, थोड़ा कभी-कभी येलो भी हो सकता है। इस चीज़ को समझने की ज़्यादा ज़रूरत है। कभी-कभी हल्का सा येलो आता है बट उससे आपको कोई प्रॉब्लम नहीं है, तो कुछ भी नहीं होगा। अब वाइट डिस्चार्ज से अगर आपके कोई क्वेश्चन रिलेटेड है तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। अगर आपका कोई मिथ है या ऐसा कुछ है तो एक बार सर्च करके आप अपनी मम्मी को ज़रूर दिखाइए, अपनी बहन को ज़रूर दिखाइए, ताकि आपकी प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व हो सके। मैं मिलती हूँ एक नए ब्लॉग के साथ, जब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, अपना ख्याल रखिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। आगे आने वाले वीडियो के लिए अगर आपकी कोई रिक्वेस्ट है कि किसी टॉपिक पर तो आप मुझे उस कमेंट कर सकते हैं ताकि मुझे थोड़ी सी हेल्प मिल जाए और मैं आपकी हेल्प कर सकूं। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, अपना ख्याल रखिए, फैमिली का ख्याल रखिए, बाय बाय।